ंदिनो हम आचारी महराज की दर्शन करने के लिए नैयना गिर गई थे वर्शा काल चल राधया दोपर मैं हमेशा ki तरह आचारी महराज के प्रवचन हुए पहुचन के बाद पार्शनात मंदिर के प्रवेश्च दार से बाहर निकलते समय सबने देखा कि दीवार के साहरे एक छिद्र में से दो सर्प अपना मुँ बाहर निकाले बैठें आचेर महराज की भी नजर उन्पर पढ़ दी बेचंबर वही धैर गए फिर वो जो बोले वो देखिये गा उन्होंने कहा कि सर्प राज शांत भाव से निर्दंज होकर विचरन करो पूर जनम में किये गए किसी अशुक कर्म के उदैस से ये परियाय मिली है उसका सदुक्योग कर लो अपना आत्म कर लियान कर लो किसी का अहित नहों इसका तो ध्यान रखना ये आचारी महराज की अप्तन प्रेव पगी वानी में उन सर्पों के लिए बड़ा पावन संदेश था फिर दिन बीचते रहे चतुरमास में कई बार लोगों ने कवचन के समय उन दोनों सर्पों को वहीं बैठे देखा किसी का भी आहित उन सर्पों के दारा नहीं हुआ ये सब देख कर सुनकर मुझे विशास हो गया अरकि मेरा विशास द्रण हो गया कि सचमुच इसी तरह दिर्धंकर की समोशरन सभा में सभी प्रानी आते होंगे और अपनी अपनी भाशा में धर्म को समझ कर